Audio Jungle. Audio Jungle.
तो आज मैं आपको प्रोटीन से भरपूर आलू सोयाबीन बड़ी बनाने की एकदम अलग रेसिपी बताऊंगा। इस तरीके से आप सब्जी बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और आप सब्जी का कलर देखिए, टेक्सचर देखिए, क्या ज़बरदस्त सब्जी बनके हमारी तैयार हुई है। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को आपने बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना है। यहाँ पर मैंने एक कप soya chunks लिए हैं। soya chunks ना हार्ड होते हैं, तो इनको सॉफ्ट करने के लिए या तो इनको बॉयल किया जाता है या तो इनको गर्म पानी में भिगो के रखना पड़ता है। तो यहाँ पर मैं इनको बॉयल कर रहा हूँ। कितनी देर बॉयल करना है, तीन से चार मिनट तक आप इनको बॉयल कीजिए मीडियम फ्लेम में। ये देखिए ऊपर से आपने कवर कर देना है और तीन से चार मिनट तक इनको बॉयल कर लेना है। अगर आपने इनको भिगोना हो तो कम से कम पंद्रह मिनट तक आप इनको गर्म पानी में भिगो के छोड़ सकते हैं, तब ये सॉफ्ट हो जाते हैं। तो ये देखिए अच्छे से हमारी सोयाबीन चंक्स जो फूल चुकी है। यहाँ पे गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है और इनको ना ठंडा कर लेना है। आप चाहें इनमें ठंडा पानी डाल के भी इनको ठंडा कर सकते हैं। और इसके बाद आपने इनको निचोड़ना है। देखिए इस तरह से जो इनके अंदर पानी होता है ना, उसको आपने निचोड़ देना है। तो सारी soya chunks का पानी मैंने निकाल दिया है। इसके बाद हम इनको ना मैरिनेट करेंगे। जैसे हम चिकन वगैरह को मैरिनेट करते हैं ना, वैसे इनको भी मैरिनेट करना आपने। तो तीन बड़े चम्मच भर के मैंने इसमें दही ऐड किया है। दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ग्रेवी खट्टी बनेगी। एक छोटा चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे और एक छोटा चम्मच आपने इसमें देगी मिर्च पाउडर या कश्मीरी मिर्च पाउडर का यूज़ करना है। यहाँ पे इससे कलर अच्छा आएगा। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें कसूरी मेथी डालनी है रोस्ट की। एक छोटा चम्मच भर के आपने इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें जीरा पाउडर डालना है और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है और अच्छी तरह से आपने soya chunks को मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से। तो इनको मिर्च मसालों के साथ मैरिनेट करने से नमक मिर्ची का जो टेस्ट है इनके अंदर तक चला जाएगा। और दूसरा जो हमने इसमें दही ऐड किया ना, वो भी थिक हो जाएगी मसालों के साथ में। तो ये देखिए इनको मैरिनेट करके छोड़ दीजिए। तब तक मसाला बना लेते हैं। मसाला बनाने के लिए यहाँ मैंने दो प्याज और दो टमाटर लिए हैं। प्याज को आपने फाइन चॉप कर लेना है और टमाटरों को आपने पीस लेना है या फिर टमाटरों को भी आप चॉप करके ही यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई ली है और उसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे। सरसों के तेल को आपने अच्छी तरह से गर्म करना है जब तक इसमें अच्छे से धुआं ना निकल जाए। देखिए धुआं निकल चुका है। इसके बाद इसको नॉर्मल टेम्परेचर में आने दीजिए। जैसे थोड़ा ठंडा हो जाए आपने इसमें खड़े मसाले ऐड करने हैं, तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची, दालचीनी और इसके साथ में आप इसमें एक से दो लौंग ऐड कर दीजिए। इसके साथ में आपने छोटा सा पीस चक्री फूल का डालना है, बड़ा पीस नहीं डालना है, बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है इसका। और इसके साथ में पाँच से सात आप काली मिर्च डाल दीजिए साबुत वाली। मसालों को आराम से आपने तिड़कने देना है। इसके बाद में आपने बारीक कटा हुआ या कूटा हुआ लहसुन डालना है यहाँ पे। और लहसुन को आपने हल्का सा पका लेना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना आपने लहसुन को। ये देखिए हल्का सा लहसुन को पकाने के बाद आपने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज भी ऐड कर देना है। और प्याज डालने के बाद आपने प्याज को ना मीडियम फ्लेम में पकाना है आराम से, ताकि जो हमारा प्याज है वो अच्छे से भी पके और वो सॉफ्ट भी हो जाए। हाई फ्लेम में पकाएंगे प्याज में क्रंच रह जाता है, उसकी ग्रेवी नहीं बन पाती है। तो कभी भी आपने प्याज को गलाना हो उसको मीडियम फ्लेम में पकाइए, आराम से पकेगा, प्याज अच्छी तरह से गल जाता है और अच्छी स्मूथ ग्रेवी बनती है उसकी।
तो ये देखिए प्याज का जो कलर है यहाँ पे गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इस तरह का कलर लाना है अपने प्याज में पहले, फिर आपने एक छोटा चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी आप थोड़ी देर पका लीजिए यहाँ पे, ताकि अदरक लहसुन का जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है ना वो ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो भी हमने अच्छी तरह से पका लिया है। थोड़े से मसाले ऐड करेंगे, थोड़ा सा आपने इसमें देगी मिर्च पाउडर और बिल्कुल थोड़ा सा आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है और इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे एकदम लो कर दी है। तो यहाँ पे हल्दी पाउडर और देगी मिर्च पाउडर डालने से ना कलर अच्छा आएगा ग्रेवी के अंदर। फिर हम इसमें पिसे हुए टमाटर ऐड कर देंगे और टमाटरों को प्याज के साथ जल्दी से मिक्स कर लेते हैं ताकि प्याज का जो कुकिंग प्रोसेस है वहीं रुक जाए और प्याज हमारा जले ना इसके बाद। और टमाटरों को आपने हाई फ्लेम में अच्छी तरह से तब तक पकाना है जब तक टमाटर पकने के बाद अच्छे से ऑयल ना छोड़ दें, ताकि टमाटरों का जो अपना कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म ना हो जाए। तो देखिए टमाटरों ने ऑयल छोड़ दिया है। इसके बाद हम इसमें मैरिनेट किए हुए soya chunks ऐड कर देंगे और पानी नहीं डालना है आपने अभी। ये देखिए अच्छे से बॉल में जो दही चिपकी हुई है ना वो भी साथ में अच्छे से साफ़ करके आपने यहाँ पे डाल देनी है। पानी यहाँ पे तो नहीं डालना है क्योंकि soya chunks की अभी हमने ना भुनाई करनी है। soya chunks में जो हमने मसाले डाले हैं, दही डाला है, उसको हमने अच्छी तरह से पकाना है, तभी इनका कच्चा टेस्ट ख़त्म हो पाएगा। और दही को जितना अच्छे से पकाएंगे ना उतना ही बढ़िया आपकी ग्रेवी में टेस्ट आएगा। तो इनको भी आपने तब तक पकाना है जब तक ये पकने के बाद अच्छी तरह से ऑयल ना छोड़ दें। और आधा छोटा चम्मच मैंने नमक और ऐड किया इसमें, क्योंकि नमक मुझे थोड़ा सा मैंने टेस्ट किया था बीच में तो कम लग रहा था। और फिर इनको अच्छे से भून लेते हैं यहाँ पे। तो यही मेन स्टेप होते हैं खाना बनाने के। अगर आपने दही को अच्छे से पका लिया तो एकदम बढ़िया टेस्ट निकल के आएगा। ऊपर से कवर कर देते हैं, एकदम लो फ्लेम में दो मिनट और पकने देते हैं। तो ये देखिए ग्रेवी ने पकने के बाद यहाँ पे अच्छी तरह से ऑयल छोड़ दिया है, तो मतलब हमारा दही भी अच्छी तरह से पक चुका है और मसाले भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। फिर हम इसके बाद आलू ऐड करेंगे। तो यहाँ पे उबले हुए आलू डाल रहा हूँ जिनको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में काटा है। अगर आपके पास कच्चे आलू हो तो आप उनको न्यूट्री के साथ पहले ही भून के पका सकते हैं। और आलू को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और एक से दो मिनट तक आलू को भी अच्छे से मसालों के साथ भून लेते हैं ताकि आलू के ऊपर अच्छे से कलर आ जाए। अगर आप आलू को भूनेंगे नहीं तो आपके आलू ना वाइट वाइट दिखेंगे ग्रेवी के अंदर। और ये देखिए आलू को भी मैंने अच्छी तरह से भून लिया है। फिर हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। तो दो से तीन कप आपने इसमें पानी ऐड कर देना है और गर्म पानी का यूज़ करना है, ठंडा पानी डालना है क्योंकि ठंडा पानी डालेंगे इसको फिर से गर्म होने में टाइम लगेगा। तो पानी को आपने गर्म कर लेना है, फिर गर्म करके पानी यूज़ करना है आपने यहाँ पे। और इसके बाद फिर से ऊपर से कवर करना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। तीन से चार मिनट तक आपने मीडियम फ्लेम में फिर से आलू सोयाबीन बड़ी को पकने देना है ताकि अच्छे से मसालों का जो टेस्ट है ना सोयाबीन बड़ी के अंदर तक जाए और soya chunks को जब हम खाएं ना उसके अंदर भी मसालों का अच्छा टेस्ट आए। तो ये देखिए ग्रेवी हमारी अच्छी तरह से यहाँ पे थिक हो चुकी है। जो हमने उसमें उबले हुए आलू डाले थे ना उससे ग्रेवी में अच्छी थिकनेस भी आ चुकी है। लास्ट में आपने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है और थोड़ा सा आप इसमें गरम मसाला पाउडर डालिए, बिल्कुल थोड़ा सा। वैसे हमने इसमें खड़े मसालों का यूज़ भी किया है, पर थोड़ा सा गरम मसाला आप डाल सकते हैं। और अगर आपके पास बटर है तो एक छोटा क्यूब आपने इसमें बटर का डाल देना है और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो आप इस सोयाबीन बड़ी को रोटी के साथ भी खा सकते हैं, राइस के साथ भी खा सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते अगली नई वीडियो के साथ। Thank you.